किस शेर की आमद है कि रन कांप रहा है? बाबर इलेवन के कदमों की धमक से श्रीलंका का स्टेडियम लरजना शुरू हो चुका है।
आप में से किसी से इतना नहीं हुआ, आप आप बचा ही रहे हैं उनकी बॉलिंग के आगे, आपको कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। बाबर आजम नंबर वन बैटर हैं, आप देखें वो कितने क्लूलेस थे जो उन्होंने शुरू में बॉल्स खेली हैं, जो बुमराह को खेला है और, और वो जिस तरह से आउट हुए हैं, मतलब वो ऐसे वो लग रहा था जी कि जैसे कोई टेल एंडर खेल रहा है।
सर आउट हुए। वो तो मैंने कहा ना सिमिलर फैशन जो बांग्लादेश के खिलाफ आउट हुए। हाँ हाँ।
और हारिस रऊफ की किस्मत अच्छी है। अब मुझसे वो सुन लो जो तुम पूरे शो में सुन नहीं सके। हारिस रऊफ होता इंडिया के 20 रन ज्यादा हो गए होते। जितनी तेज बॉल आएगी उतनी तेज जाएगी। क्या भूल गए विराट कोहली ने हारिस रऊफ को किस तरह, समझ गए, दो छक्के मारे थे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में। भाई king, real king of cricket is king Kohli.
ऐसे जुर्म का इर्तिकाब किया जिसकी माफ़ी नहीं हो सकती, और इन लोगों ने अपना पाँव कुल्हाड़े पे खुद मारा है। अब ज़रा अंदाज़ा कीजिए।
जी तला एक मिनट रुकिएगा, क्लोजिंग से पहले चौथी लगातार ओडीआई हंड्रेड होगी कोलंबो में विराट कोहली की, ये भी बताने देना। पीसीबी के तो हो गए मंजन।
आप यकीन जाने, शायद मैं प्रोग्राम में आबदीदा हो जाऊंगी, और ये मेरे दिल के तासुरात हैं जो आप देख सकते हैं कि ये
आज हमने बुमराह को देखा, उसका गेंद इतना इतना सीम होके अंदर आ रहा था। मतलब आई मीन कि ये चीज़ें सबको पता होती हैं, कमज़ोरी या क्या।
ये लोग एहसान फरामोश हैं।
और दुनिया हैरान थी कि ये दुनिया का नंबर वन बल्लेबाज है, जिसको तिगनी का नाच नचाया हकीकत में जसप्रीत बुमराह ने।
मुझे अभी तक यकीन नहीं आ रहा। मैं तो इंडिया को दनाता फिर रहा था कि हमारी टीम जब मैदान में आएगी तुम लोग छक्के छुट जाएंगे। और क्या कहूँ, मेरे मुंह से गालियाँ निकलेंगी। इन बगैरतों को शर्म नहीं आई कि इन्होंने आज जो हाल कर दिया पाकिस्तान।
किस शेर की आमद है कि रन कांप रहा है? बाबर इलेवन के कदमों की धमक से श्रीलंका का स्टेडियम लरजना शुरू हो चुका है और यकीनन इंडियन क्रिकेट टीम क्रिकेट टीम समेत दुनिया भर में मौजूद भारतीयों के दिल भी ऐसे ही कांप रहे हैं। वैसे मेरा पर्सनल मशवरा ये है कि भारत में मौजूद जो कमज़ोर दिल हजरात हैं वो कल मैच देखे ही ना, तो मेरे ख्याल से उनकी सेहत के लिए ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि कल होने जा रहा है इंडिया पाकिस्तान का हाई वोल्टेज टकराव और बिलाशुबा दुनिया क्रिकेट के मैदान में लड़ी जाने वाली ये सबसे बड़ी जंग है। अच्छा, 2019 के वर्ल्ड कप के बाद ये पहला आप कह लें कि हाई ऑक्टेन मार्का है जिसमें दोनों टीमें आंखों में आंखें डाले आमने सामने होंगी और रिवायती तौर पर पाकिस्तानी बॉलर्स और इंडियन बल्लेबाजों की जंग रही है, लेकिन इस बार भारत का मुकाबला न सिर्फ शाहीन अफरीदी, हारिस रऊफ और नसीम शाह के तूफ़ानी, हम कह सकते हैं कि तूफ़ानी पेस अटैक से होगा, बल्कि वर्ल्ड नंबर वन ओडीआई बल्लेबाज और पाकिस्तान की शान कप्तान बाबर आजम की जारहाना फॉर्म से भी इनका मुकाबला है, जिन्होंने नेपाल के खिलाफ आपको याद है जी एक सौ इक्यावन रन का ढेर लगाकर अभी से अपनी धाक बिठा दी। और फिर रिजवान, इफ्तिखार, शादाब, फ़खर ज़मान और इमामुल हक पर मुश्तमिल एक सीसा पिलाई बैटिंग लाइन है जो किसी भी हरीफ के छक्के आराम से छुड़ा सकती है। अच्छा, भारत पाकिस्तान आने से तो आपको पता है घबराता रहा है, लेकिन कल हम इंशाल्लाह इसे इसकी मर्जी के ग्राउंड पर शिकस्त देंगे।
जी तला एक मिनट रुकिएगा क्लोजिंग से पहले चौथी लगातार ओडीआई हंड्रेड होगी कोलंबो में विराट कोहली की, ये भी बताने देना, पीसीबी के तो हो गए मंजन, ठीक है। अब आपको मैं ये बता दूं कि किंग कौन होता है। किंग वो होता है कि जो आया, खड़ा हुआ, कल बारिश हुई चला गया, सुबह फिर आया, फिर खड़ा हुआ, फिर उसने देखा कि बादल कैसे हैं और आकर विकेट पर तनकीद भी हो रही होगी, जैसे हमने भी कहीं ना कहीं कहा किसी एक को एक्सेलरेट करना चाहिए, but real king of cricket is King Kohli. और अब मैं आपको बताता हूँ, ये जो आपके जहन में एक छोटा सा पॉकेट रॉकेट बैठ गया ईशान किशन भाई, उस दिन ये कोलैप्स कर गए थे। मतलब ईशान क्या विराट कोहली से ज़्यादा मार सकता है? और हारिस रऊफ की किस्मत अच्छी है, अब मुझसे वो सुन लो जो तुम पूरे शो में सुन नहीं सके। हारिस रऊफ होता इंडिया के 20 रन ज़्यादा हो गए होते, जितनी तेज़ बॉल आएगी उतनी तेज़ जाएगी। क्या भूल गए विराट कोहली ने हारिस रऊफ को किस तरह, समझ गए, दो छक्के मारे थे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में। भाई king, real king of cricket is King Kohli. मैं लोगों से हाथ जोड़कर ये दरख्वास्त करूंगा कि अगर क्रिकेट नहीं समझते तो विराट कोहली के साथ किसी को मिलाकर, किसी को कंपेयर करके विराट कोहली की तजलील ना करें प्लीज़।
देखिए, हारना इज़ नॉट एन इशू.
हाँ।
हार गए आप, गेम में होता है, एक टीम जीतेगी तो एक हारेगी, लेकिन आप लड़के तो हारे, आप तो ऐसे हारे हैं कि जैसे आप आए ही हारने के लिए थे।
ठीक है।
आप बैटिंग करने ऐसे आए हैं कि जैसे आपने उनके फील्डर्स को ये दिल ही नहीं कर रहा था कि वो आपको शॉट मार रहे थे ना, क्योंकि आपको शॉट तो मार ही रहे थे, आप तो वो अपना पैड आगे कर रहे हैं, फखर कैसे बैटिंग कर रहे थे, यानी वो इंसल्ट हो रही थी हमारी। मुझे अफसोस हो रहा था, इतना बड़ा बैटर, हम इसका इंतज़ार कर रहे थे, बड़े मैच का प्लेयर है, बड़े मैच का प्लेयर है, आज बड़ा मैच नहीं था क्या? देखिए, हमारी टीम है, बैक हम करते हैं, लेकिन जब आप इस तरह की परफॉर्मेंस देंगे ना कि जिसको आप बिल्कुल भी जस्टिफाई कर ही नहीं सकते हैं। नबी भी तो था, मैं बार बार उसकी मिसाल दे रही हूँ, वो बंदे ने 203 के स्ट्राइक रेट के साथ क्या खेला है आके, आप में से किसी से इतना नहीं हुआ, आप आप बचा ही रहे हैं उनकी बॉलिंग के आगे, आपको कुछ दिखाई नहीं दे रहा था।
हम्म हम्म।
बाबर आजम नंबर वन बैटर हैं, आप देखें वो कितने क्लूलेस थे जो उन्होंने शुरू में बॉल्स खेली हैं, जो बुमराह को खेला है और, और वो जिस तरह से आउट हुए हैं, मतलब वो ऐसे वो लग रहा था जी कि जैसे कोई टेल एंडर खेल रहा है।
सर आउट हुए। वो तो मैंने कहा ना सिमिलर फैशन जो बांग्लादेश के खिलाफ आउट हुए। हाँ हाँ।
तो आप हार जाएं, मसला नहीं है, लेकिन भाई लड़ के हारे, आप अगले को बताएं तो सही, शॉट मारते हुए आउट हो जाएं,
यानी आप ये कहना चाह रही हैं कि लड़के अगर लड़के खेलें तो फिर आपका एतराज़ नहीं है।
बिल्कुल हार जाएं, कोई कोई बात नहीं। 300 का हिस्सा ही टच कर लेते, 200 क्रॉस कर लेते, आपने तो
अच्छा तीन सौ का हिंसा, एक मिसाल है लेटर नोट पे तीन सौ का हिंसा टच कर ले फिर क्या होता
रन रेट का बहुत फर्क पड़ता है, आगे जाके ये चीज मैटर करेगी।
सर? लेकिन अगला अगला जो मैच है, ठीक है, ये बात इनकी भी सही है कि सुपर स्टेज का मैच है, ये बाबर आजम जिस तरह ये बांग्लादेश के खिलाफ आउट हुए सिमिलर फैशन में आज भी आउट हुए। वीडियो एनालिस्ट उनका काम कर कर आया था, हमारा वीडियो एनालिस्ट क्या काम नहीं करता?
नहीं नहीं, बिल्कुल करता होगा, क्यों नहीं, इतने एक्सपीरियंस लोग बैठे हुए हैं। और बात ये नहीं है, हर प्लेयर की कमज़ोरी कहीं ना कहीं है। और दुनिया में आप उठा के देख लें, आउट स्विंग पे तो हर कोई हल्का होता है, पता ही नहीं चलता कि आउट।
बिल्कुल बल्ला निकल जाता है बाहर।
हाँ, बड़ा आर्ट है कि गेंद जो अंदर लाता है, यानी इन स्विंग जो लाता है ना, वो बड़ा आर्ट है। जिस तरह के आप स्टार्क को ले लीजिए, आप वसीम अकरम तो पीछे, लेकिन अभी के उसमें स्टार्क को ले लीजिए, आप इसको देख लीजिए, शाहीन को देख लीजिए, और अभी जो हमारे दूसरे फास्ट बॉलर हैं उन्हों उनके अंदर बाहर दोनों हो, हो रही थी।
वसीम अकरम, हाँ हाँ।
आज हमने बुमराह को देखा, उसका गेंद इतना इतना सीम होके अंदर आ रहा था। मतलब आई मीन कि ये चीज़ें सबको पता होती हैं, कमज़ोरी या क्या। पहले वो स्पिनर पे बहुत आउट हो रहे थे, आपने देखा कि स्पिनर नहीं खेल पा रहे हैं, स्पिनर के अपनी जगह है, पर उसके पीछे रन्स तो लगे हुए हैं ना, ऐसा नहीं है कि नहीं है।
हम्म।
बात यह है कि हम पहले भी ये कहते हैं कि सिर्फ बाबर के नाम को आप कहे जाते हो कि यही करेगा, ऐसा नहीं है, आपने रन्स करने। अब आप शाहीन और ये फास्ट बॉलर को कहे जाते हो।